आपका पसंदीदा चैनल Krishn Sir पर सर पर हार्दिक स्वागत है। तो आज जो है मैथमेटिक्स का हम लोग COORDINATE GEOMETRY को निर्देशांक ज्यामिति भी कहते हैं को पढ़ेंगे। यह जो है ज्योमेट्री का ही एक पार्ट है, है? यह ज्योमेट्री का एक पार्ट है, इसका परिचय हम लोगों को, विद्यार्थियों को जो है लगभग सभी बोर्ड पर, चाहे वह सेंट्रल बोर्ड हो चाहे वह स्टेट बोर्ड हो, सब पर जो है नौवीं कक्षा में, नौवीं कक्षा के पाठ्यक्रम से को पढ़ाया जाता है। ठीक है, तो आज हम लोग पढ़ेंगे COORDINATE GEOMETRY को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, कोऑर्डिनेट ऐसे भी लिखा जाता है। इसका मतलब क्या होता है, निर्देशांक, या इसको हम लोग नियामक, नियामक ज्यामिति कहते हैं। ठीक है, तो आप लोगों के स्क्रीन पर, व्हाइट बोर्ड पर, स्क्रीन पर, व्हाइट बोर्ड के स्क्रीन पर सामने दिख रहा है, यह COORDINATE GEOMETRY लिखा हुआ है। का हिंदी में अर्थ क्या होता है, तो नियामक या निर्देशांक ज्यामिति। यानी कहने का मतलब यहाँ ये साफ साफ स्पष्ट दिख रहा है, लिखा हुआ है ज्योमेट्री, यानी इसके बाद में कोऑर्डिनेट के बाद जो लगा हुआ शब्द है ज्योमेट्री, यह परिचय कराता है कि यह ज्योमेट्री का ही कोऑर्डिनेट जो है ज्योमेट्री का ही एक भाग है। लेकिन इसमें अंतर क्या है, ये जो है ज्योमेट्री और COORDINATE GEOMETRY, यानी हमारा जो ये ज्योमेट्री है, एक संक्षिप्त परिचय के तहत हम लोग देखेंगे, ये हमारा ज्योमेट्री है और ये हमारा COORDINATE GEOMETRY है। तो इसमें अंतर क्या है, इसमें एक सिंपल सा अंतर, ठीक है, इसमें क्या है, एक सिंपल सा अंतर है। क्या अंतर है, तो ये जो है इसकी नींव जो है, इसकी नींव जो है का बेस जो है नींव, इस ज्योमेट्री का नींव जो है रेखा पर आधारित है, पर रेखा पर आधारित है।
यानी ज्योमेट्री जो है ये भी हम लोग को मिलता है, जैसे त्रिभुज मिलता है, चतुर्भुज मिलता है, बहुभुज मिलता है, ये सब रेखाओं से ही इनका निर्माण होता है। जैसे तीन रेखा के मिलने से त्रिभुज बनता है, चार रेखा के मिलने से चतुर्भुज बनता है, ठीक है। तो इस ज्योमेट्री में हमको यानी रेखा ही जो है क्या है, तो इसका आधार है। क्या है? ज्योमेट्री का आधार क्या है? तो रेखा है, ठीक है। लेकिन ये COORDINATE GEOMETRY यानी जो निर्देशांक ज्यामिति है, जो नियामक ज्यामिति है, पहले ही इसमें बताया गया है, ये कोऑर्डिनेट का मतलब होता है, कोऑर्डिनेट का मतलब होता है निर्देशांक, निर्देशांक यानी कहीं ना कहीं यह किसी को निर्देशित करता है। क्या करता है? निर्देशित करता है, ठीक है। इसका नींव जो है एक बिंदु और उस बिंदु के निर्देशांक पर ही निर्भर करता है। क्या करता है? एक बिंदु होता है, ठीक है, और इसके जो निर्देशांक है वो इसके निर्देशांक होते हैं, इसी पर इसका जो है नींव टिका हुआ है, ठीक है। यही अंतर है कि यह रेखाओं पर आधारित है और यह निर्देशांक पर आधारित, यानी बिंदु पर आधारित है और उस बिंदु का दो निर्देशांक होते हैं। यह बिंदु पर निर्देशांक पर आधारित है, इसलिए ये जो है क्या है, तो हमारा नियामक ज्यामिति है। और ये ज्योमेट्री जो है इसको हम लोग कहते हैं रेखा गणित, रेखा गणित। देखिए हिंदी और ये वर्ड जो होता है ना, यही सब कुछ क्लियर कर देता है। इसका नाम क्या है, यहां से देखिए रेखा पर आधारित गणित, तो ये क्या हो गया, तो रेखा गणित यानी ज्योमेट्री हो गया। यह निर्देशांक पर आधारित हमारा ज्योमेट्री है, तो यह निर्देशांक ज्योमेट्री हो गया, यानी नियामक ज्यामिति हो गया, ठीक है कि नहीं। तो यही दो अंतर है, ठीक है, लेकिन यह इसी का ही एक पार्ट है, यानी हमारा कोऑर्डिनेट जो ज्योमेट्री है वह ज्योमेट्री का ही पार्ट है। इन सबके लिए, इन सबके लिए हमको ज्योमेट्री पढ़ने के लिए या हमको जो है COORDINATE GEOMETRY पढ़ने के लिए एक प्लेन की आवश्यकता होती है, एक तल की आवश्यकता होती है। और प्लेन क्या है, जैसे आपके सामने जो जो है ये दिखाई दे रहा है और डिजिटल जो बोर्ड है, डिजिटल जो हमारा बोर्ड है वह क्या है, एक प्लेन है। डिजिटल जो हमारा बोर्ड है वह एक प्लेन है, ठीक है। और ये हमारी जो तलहथी आपको दिखाई दे रही है यह क्या है, यह प्लेन नहीं है। क्यों प्लेन नहीं है? तो कहीं इसमें उभार है तो कहीं इसमें गड्ढा है, यानी जो है कहीं उभार है कहीं गड्ढा है, ठीक है। यानी एक बराबर इसका तल नहीं है, यानी जिसका तल जो है बराबर, वह तल जो बराबर होता है हर जगह हर बिंदु पर, उसे हम क्या कहते हैं, समतल कहते हैं। तो जब भी हम तल की बात करेंगे, रेखा गणित हो या फिर निर्देशांक ज्यामिति जो है हमारा COORDINATE GEOMETRY हो, इन सब में जब हम एक तल की बात करेंगे, एक समतल, इसका मतलब क्या है, तो हम एक समतल की बात करते हैं। जैसे हमारा एक पेपर होता है, किसी भी अभ्यास पुस्तिका का जो हमारा एक पेपर होता है वह क्या होता है, प्लेन होता है। यानी कहने का मतलब जो है इसको, इसको जो है सेम ऐसे ही किसी तल पर रखा जाए तो इसका प्रत्येक बिंदु जो है इसको टच करे, ठीक है कि नहीं। इस पेपर का प्रत्येक बिंदु इस व्हाइट बोर्ड के प्रत्येक बिंदु को जब टच करता है तो इसको हम क्या करते हैं, कहते हैं एक प्लेन कहते हैं, ठीक है। तो प्लेन का मतलब हमारा ये हो गया, ये हमारा प्लेन है, क्या है, समतल है, तल है, ठीक है। लेकिन वहीं इस तरह जो है, इस तरह की कोई अगर आकृति है तो ये हमारा प्लेन नहीं कही जाएगी, क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर जो है गर्त भी है यहाँ और शीर्ष भी है, ठीक है कि नहीं। यानी उभार भी है यहाँ और गड्ढा भी है। तो ऐसा तल जिसमें उभार और गड्ढा हो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम प्लेन नहीं कहते हैं, जिसमें उभार और गड्ढा नहीं हो। इस तरह जैसे किसी बाल्टी में अगर हम पानी को भर देते हैं, किसी टब में भर देते हैं, तो ऊपर का जो उसका तल होता है, जो उस टब का ऊपरी तल होता है, वह क्या होता है, वह समतल होता है, ठीक है कि नहीं। तो ज्योमेट्री को समझने के लिए जो है हमको एक तल की आवश्यकता है और रेखा की आवश्यकता है, लेकिन COORDINATE GEOMETRY को, निर्देशांक ज्यामिति को समझने के लिए हमको क्या चाहिए, तो एक बिंदु चाहिए और एक तल चाहिए, ठीक है। तो आइए, ये जो है एक संक्षिप्त परिचय था, उसके बाद जो हम इसका विस्तार से इसका परिचय देखते हैं, ठीक है कि नहीं। तो COORDINATE GEOMETRY ज्योमेट्री के लिए हमको क्या चाहिए, यहाँ हम एक बिंदु लेते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही रोमांचक जो है, इंटरेस्टिंग, मैथ का बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है, ठीक है। तो यह थोड़ा कठिन तो है, थोड़ा कठिन है, लेकिन समझ में आ जाने के बाद एकदम ही इंटरेस्टिंग पार्ट है, ठीक है। तो एक बिंदु लेते हैं और का निर्देशांक होता है, यह कहाँ स्थित है, यही इसका निर्देशांक, यह बिंदु कहाँ है एक्चुअल में जो बताता है वही इसका निर्देशांक होता है, ठीक है कि नहीं। तो इसके जो पहले भाग होता है, यानी जो बायां साइड का, लेफ्ट साइड का भाग होता है, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, भुज, को हम लोग भुज कहते हैं, को भुज कहते हैं या एब्सिसा कहते हैं। अंग्रेजी में इसको क्या कहते हैं, एब्सिसा, ठीक है, एब्सिसा कहते हैं। तो किसी बिंदु P को दर्शाने के लिए दो निर्देशांक की आवश्यकता है, दो निर्देशांक की आवश्यकता है और एक स्मॉल ब्रैकेट के अंदर इन दोनों को एक कॉमा के तहत लिखा जाता है। एक स्मॉल ब्रैकेट के अंदर इनको एक कॉमा के अंतर्गत लिखा जाता है, ठीक है, और इसको हम भुज कहते हैं। और इसके राइट पार्ट यानी के एक्स के बाद वाला जो होता है वाई जो है, इसको हम लोग कोटि कहते हैं, कोटि को हम लोग क्या कहते हैं, कोटि, यानी ऑर्डिनेट को हम लोग अंग्रेजी में ऑर्डिनेट कहते हैं। इसको भुज कहते हैं और इसको कोटि कहते हैं। यानी हमारा एक्स जो है ये हमारा जो है चर राशि वेरिएबल जो हमारा ये टर्म जो है ये लिया जाता है, चूंकि ये जनरल रूप में व्यक्त करने के लिए जब भी है किसी व्यापक स्तर पर कोई काम करना होता है तो एक जनरल टर्म लिया जाता है, ठीक है, एक जनरल टर्म लिया जाता है। तो हमने जनरल टर्म क्या ले लिया, इसमें लिया जाता है एक्स और वाई। एक्स जो है, एक्स को क्या कहते हैं, उस बिंदु का, एक्स को उस बिंदु का भुज कहते हैं। क्या कहते हैं, बिंदु P का ये भुज है, ये क्या है, बिंदु P का ये कोटि है, यानी बिंदु P का, पॉइंट P का ये एब्सिसा है और ये क्या है, तो ऑर्डिनेट है। ये क्या है, तो ऑर्डिनेट है, यानी y क्या हो गया, ऑर्डिनेट हो गया, और x क्या हो गया, यानी भुज, ठीक है।
तो अगर हम लिखते हैं फाइव कॉमा सिक्स इसको ब्रैकेट में, तो आपसे पूछा जाएगा कि भुज क्या कौन है और कोटि क्या है। तो भुज क्या हो गया, भुज हमारा कितना हो गया, तो पांच हो गया। कोटि को क्या हो गया, तो कोटि क्या हो गया, छह हो गया, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। इसके बाद तो, तो इसके बाद इसमें जो है हमारा क्वाड्रेंट की आवश्यकता पड़ती है, चतुर्थांश की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। जो इसका मतलब ये जो COORDINATE GEOMETRY है उसके दो पहिए कह लीजिए या उसके स्तंभ कर लीजिए, नींव का स्तंभ कह लीजिए, ठीक है। तो इसमें जो है हमारे क्वाड एक प्लेन में, एक प्लेन को चार भागों में दो रेखाएं ले ली जाती है। एक रेखा जो है एक्स डैश ओ एक्स और दूसरी रेखा उसकी ठीक परपेंडिकुलर, दूसरी जो रेखा होती है उसकी परपेंडिकुलर जो है रेखा ली जाती है वाई डैश ओ वाई, ठीक है। एक प्लेन में जो उसको चार भागों में डिवाइड करता है। जैसे एक प्लेन है और यहां पर जो है ओ बिंदु पर, ओ बिंदु पर ये जो है ये वाई ओ वाई डैश रेखा जो है एक्स डैश ओ एक्स को ओ बिंदु पर काटती है। तो हमारा जो है यहाँ पर चार प्लेन जो है, चार जो है ये प्लेन को चार भागों में बांटती, तो चार चतुर्थांश होता है, चार भाग में बांटती है, इसलिए इसको हम चतुर्थांश कहते हैं, क्वाड्रेंट कहते हैं, यानी चार भाग में चार बराबर बराबर भागों में यह बांटती है, ठीक है। तो इसको जो है हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट कहते हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट इसको कहते हैं प्रथम, प्रथम पाद। ये क्या हो गया, यह जो है इसको हम लोग द्वितीय, द्वितीय पाद यानी सेकेंड क्वाड्रेंट कहते हैं, यानी क्या कहते हैं हम लोग, सेकेंड क्वाड्रेंट कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये हमारा होता है तृतीय पाद, यानी जो है ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट होता है, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, फोर्थ क्वाड्रेंट। ये क्या है, फोर्थ यानी चतुर्थ, चतुर्थ पाद, ठीक है, यानी चार भागों में को जो है बांटते हैं। तो ये हमारा कौन कौन सा चतुर्थांश हो गया? दो ही लाइन होती है, एक्स डैश ओ एक्स और वाई डैश ओ वाई, दो परपेंडिकुलर लाइन जो है एक प्लेन को चार भागों में वो बिंदु पर कटते हुए चार भागों में डिवाइड करते, ठीक है। अब इन्हीं चार, एक प्लेन का बिंदु किसी न किसी प्लेन में होगा, तो वह प्लेन के किस पाद में है, किस क्वाड्रेंट में है, ये भी जानना जो है सबसे इंपॉर्टेंट होता है कोऑर्डिनेट में, कि वह किस क्वाड्रेंट में है, यानी जो उसका डायरेक्शन किधर है, तुरंत हमारे दिमाग में है जो है त्वरित आ जाएगा कि भाई यह किस क्वाड्रेंट में है, ठीक है, उसका साइन निगेटिव है, पॉजिटिव है। तो होता क्या है एक्चुअल में कि यहां से ये जो हमारा मूल बिंदु है, ओरिजिन जो है, इसको हम लोग ओ को क्या कहते हैं, मूल बिंदु। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग मूल बिंदु कहते हैं, मूल बिंदु, यानी इसको ओरिजिन, ओरिजिन कहा जाता है। और <clears throat> इसका जो है निर्देशांक जो होता है <clears throat> वह जीरो जीरो होता है। इसका जो निर्देशांक होता है ओरिजिन का वह जीरो जीरो होता है, इसका निर्देशांक जीरो जीरो होता है, ठीक है। अब देखा क्या जाता है कि इस मूल बिंदु से राइट साइड में चलने पर, यानी दाहिने हाथ की तरफ चलने पर जो दूरियां हमको मिलेगी, जो डिस्टेंस हम कवर करेंगे, वह क्या होगी, वह धनात्मक दूरी होती है, वह धनात्मक दूरी होती है। और मूल बिंदु से जब हम ऊपर की ओर चलते हैं, वह दूरी भी, वह दूरी भी क्या होती है, पॉजिटिव डिस्टेंस ली जाती है, ठीक है, वह पॉजिटिव डिस्टेंस ली जाती है। लेकिन अगर हम मूल बिंदु से बाएं के तरफ एक्स एक्सिस के अनुदिश या समानांतर चलते हैं तो वह दूरियां क्या होती है, तो निगेटिव होती है, ठीक है। यह दूरी पॉजिटिव और यह ऊपर की तरफ पॉजिटिव, और बाएं साइड की यानी लेफ्ट साइड की जो डिस्टेंस होता है वह हमारा क्या होता है, तो निगेटिव, यानी ऋणात्मक दूरी, यानी डायरेक्शन ये हमारा बताता है कि यह ओरिजिन से हम बाएं जा रहे हैं, ये ओरिजिन से हम दाएं जा रहे हैं, कि ये जो है ओरिजिन से मूल बिंदु से ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो धनात्मक है, या मूल बिंदु से हम नीचे की तरफ जो दूरी है, ठीक है, वह क्या होता है, यह ऋणात्मक होता है, यह डिस्टेंस।
ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ये अगर जो है हम, ये हमारा ओ वाई डैश ओ वाई जो हमारा एक्सिस है, यानी ओ वाई जो हमारा एक्सिस है, यानी इसको वाई एक्सिस कहते हैं, पूरे वाई डैश ओ वाई जो है, वाई डैश ओ वाई इसको को हम सीधे वाई एक्सिस एक्सिस कहते हैं, यानी वाई अक्ष कहते हैं, ठीक है कि नहीं। या इसको वाई डैश ओ वाई कहेंगे, इसको जो है हम direct Y dash O Y axis कहेंगे, एक्सेस कहेंगे, यानी अक्ष कहेंगे, या फिर इसको हम डायरेक्ट इतना बड़ा नाम नहीं लेते हैं तो सिंपली तरीका से इसको हम वाई एक्सिस कहते हैं, ठीक है, वाई एक्सिस हो गया। और इसको जो है हम डायरेक्ट जो है एक्स एक्सिस कहते हैं, ठीक है। तो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में एलोंग में, यानी अनुदिश या उसके समानांतर, एक्स एक्सिस के समानांतर या उसके अनुदिश, यानी इस डायरेक्शन की जो में है एक्स डायरेक्शन में, और ये हमारा जो वाई एक्सिस है उसका पर भी लंबवत हो जाता है ये, कि जो दूरी होती है वह जो है एक्स निर्देशांक कही जाती है, वह उसको हम क्या कहते हैं, एक्स निर्देशांक कहते हैं, ठीक है। और इस एक्स एक्सिस के लंबवत, इस एक्स एक्सिस के लंबवत जो है जो दूरी हमको आती है और वाई एक्सिस के पैरेलल, यानी जैसे इसको देखा जाए तो ये क्या हो गया, वाई एक्सिस के पैरेलल है और एक्स एक्सिस के क्या हो गया, लंबवत है, तो ये जो दूरी हमको मिलेगी वह उसको हम वाई निर्देशांक कहते हैं। तो ये देख, ये हमारा जो इस इस क्वाड्रेंट में जो हमारा डिस्टेंस होता है धनात्मक होता है, क्योंकि ये भी धनात्मक ये भी धनात्मक, इसलिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में किसी भी बिंदु का निर्देशांक जो होता है वह हमेशा क्या हो जाए, पॉजिटिव, यानी हमारा जो है ये एक्स भी यहाँ पॉजिटिव होता है और वाई भी इसमें क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है। अब चलेंगे सेकेंड क्वाड्रेंट में, तो देखेंगे यहाँ कि ये वाई इसमें क्या है, वाई तो यहाँ पर क्या है, तो पॉजिटिव है, और एक्स क्या है, <coughs> निगेटिव, यानी सेकेंड क्वाड्रेंट में किसी बिंदु को निर्देशित करने के लिए हम, हमारा x जो निर्देशांक होगा, हमारा जो x निर्देशांक होगा वह ऋणात्मक होगा, और y जो y जो हमारा निर्देशांक होगा, ये हमारा जो भुज होगा वह ऋणात्मक होगा, और जो कोटि होगा वह धनात्मक होगा। यानी ये भुज है तो ये ऋणात्मक, और ये कोटि है तो ये पॉजिटिव। अब इसमें देखेंगे थर्ड क्वाड्रेंट में, तो यहाँ x क्या है तो निगेटिव है, और यहाँ y भी क्या है तो निगेटिव है। यानी थर्ड क्वाड्रेंट में किसी बिंदु का निर्देशांक जो है दोनों क्या होता है, दोनों निर्देशांक जो होता है किसी बिंदु के दोनों निर्देशांक, दोनों के दोनों निर्देशांक क्या होते हैं, ये ऋणात्मक होते हैं, ठीक है। अब फोर्थ क्वाड्रेंट की बात है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या देखते हैं, तो हमारा एक्स एक्सिस है ये धनात्मक है, ये नीचे की दूरी हो जाती है मूल बिंदु से, ये नीचे की दूरी यानी y का हमको डिस्टेंस निकालना है, y निर्देशांक निकालना है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा जो है ये पॉजिटिव, यानी हमारा भुज जो होता है, भुज जो है वह पॉजिटिव होगा, और ये कोटि जो है हमारा क्या होगा, तो ये हमारा क्वाड्रेंट है। यानी कहने का मतलब है कि प्रथम पाद कहिए, क्वाड्रेंट कहिए इसको, ठीक है। यानी एक प्लेन को कोई दो परपेंडिकुलर लाइन जो है जब चार भाग, चार बराबर बराबर भागों में बांटती है तो उसमें जो है इसको जो है जो राइट साइड में ऊपर की तरफ होता है, जो राइट साइड में ऊपर की तरफ जो होता है तो प्रथम पाद यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट कहते हैं। ऊपर की तरफ और लेफ्ट साइड में, ऊपर के तरफ और दाएं साइड में जो हमारा क्वाड्रेंट होता है, जो भाग होता है, बटा होता है, उसको हम लोग सेकेंड क्वाड्रेंट या द्वितीय पाद कहते हैं, ठीक है। फिर से नीचे की तरफ और लेफ्ट जो हमारा होता है ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट होता है, यानी तृतीय पाद होता है, और ये हमारा चतुर्थ क्वाड्रेंट होता है। तो किसी भी बिंदु का प्रथम पाद में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में किसी भी बिंदु का निर्देशांक जो होता है, किसी भी बिंदु का दोनों निर्देशांक यानी भुज और कोटि, यानी एब्सिसा और ऑर्डिनेट, इसको एब्सिसा कहते हैं भुज को, और इसको ऑर्डिनेट कहते हैं, इसको कोटि कहते हैं, ठीक है। तो कोई जो है यहाँ पर ये समझाया गया है, इसको क्या कहते हैं, ये कोटि है, यानी इसको अंग्रेजी में हम लोग क्या कहते हैं, तो ऑर्डिनेट कहते हैं। अंग्रेजी में क्या कहते हैं, तो ऑर्डिनेट कहते हैं। और इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, तो एब्सिसा कहते हैं। यानी हमारा फर्स्ट जो क्वाड्रेंट है उसमें भुज और कोटि, यानी किसी बिंदु के भुज और कोटि, यानी किसी बिंदु के दोनों के दोनों निर्देशांक क्या होंगे, तो पॉजिटिव होंगे, राइट। दोनों के दोनों निर्देशांक क्या होंगे, तो पॉजिटिव होंगे, ठीक है। अब आती है बात सेकेंड क्वाड्रेंट में, तो हम लोग देखते हैं क्या ये पॉजिटिव है, यानी हमारा y जो है, y के पैरेलल जो डिस्टेंस है हमारा वह क्या है, पॉजिटिव, यानी y का जो है निर्देशांक क्या होगा, तो धनात्मक होगा। और x क्या है, तो यहां ऋणात्मक है, यानी हमारा जो है x निर्देशांक जो है यह क्या होगा, ऋणात्मक होगा, और y निर्देशांक जो है वह क्या होगा, तो धनात्मक होगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड क्वाड्रेंट की बात करते हैं, तो थर्ड क्वाड्रेंट में ये भी और ये भी दोनों ऋणात्मक है, इसलिए हमारा y निर्देशांक ये और ये x निर्देशांक, यानी ये हमारा भुज और ये कोटि, दोनों के दोनों थर्ड क्वाड्रेंट में, दोनों के दोनों थर्ड क्वाड्रेंट, यानी कहीं लिखा हुआ मिल जाए आपको कि माइनस टू माइनस वन, कोई बिंदु P है जिसको इस तरह निर्देशित किया गया है, जिसके निर्देशांक माइनस दो और माइनस एक है, तो आपसे पूछा जाएगा कि यह किस क्वाड्रेंट में है, यह जो है किस पाद में, किस क्वाड्रेंट में है। तो आप लोग देखिएगा कि भाई पहले देखें कि भुज क्या है, ऋणात्मक है या धनात्मक है, कोटि क्या है, ऋणात्मक है धनात्मक है, यानी दोनों ऋणात्मक है, तो दोनों ऋणात्मक किस में होते हैं, तो थर्ड क्वाड्रेंट में, यानी हमारा जो बिंदु P है वह थर्ड क्वाड्रेंट में स्थित है, यानी इसका पोजीशन जो है, इसकी स्थिति जो है, यह बिंदु जो है थर्ड क्वाड्रेंट में है। इसी प्रकार अगर यहां पर हम लोग देखते हैं कोई बिंदु P है और इसके निर्देशांक जो है हमारे, इसके निर्देशांक हमारे ये है फोर और ये माइनस टू, तो आपसे ये पूछा जाएगा कि ये किस क्वाड्रेंट में है, किस क्वाड्रेंट में है, तो देखेंगे क्या कि भुज हमारा जो है पॉजिटिव है, यानी हमारा जो है यहाँ पर भुज जो है धनात्मक है और कोटि जो है वह ऋणात्मक है। तो भुज धनात्मक और कोटि ऋणात्मक किसमें होता है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो ये किस क्वाड्रेंट में स्थित है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा यह जो है बिंदु जो है फोर्थ क्वाड्रेंट में स्थित होगा, ठीक है। अगर ये आपको जो है आपसे पूछा जाता है ये पार्टिकुलर जो बिंदु है ये P हमारा जो है, इसके निर्देशांक जो आपको दिए गए हैं टू और टू, यानी भुज भी हमारा क्या है पॉजिटिव और कोटि भी हमारा क्या है पॉजिटिव, यानी दोनों पॉजिटिव है। तो यह किस क्वाड्रेंट में है? तो ये हमारे क्या है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये क्या है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, ठीक है। उसी प्रकार यहां पर आपको दिया जाए माइनस वन प्लस टू, तो ये किस क्वाड्रेंट में है? तो देखिएगा कि ये जो है भुज हमारा माइनस है और कोटि हमारा जो है वह जो है ये हमारा ऋणात्मक है और ये धनात्मक है, यानी भुज जो है हमारा ऋणात्मक है और कोटि हमारा धनात्मक है। तो किस क्वाड्रेंट में है, तो देखेंगे साइन, तो ये सेकंड क्वाड्रेंट में, तो हमारे दिमाग में आ जाएगा भाई ये सेकंड क्वाड्रेंट में है, ठीक है। तो आपके, आपको जो है बिंदु जो आपको आपके सामने जो दी होगी कि इसको हम लोग क्या कैसे, मतलब इसकी स्थिति को कैसे जानेंगे, तो ये हम क्वाड्रेंट के सहारे जानेंगे, ठीक है कि नहीं। यानी कहने का मतलब क्या है कि कोऑर्डिनेट जो है वह हमको बिंदु और उस बिंदु के निर्देशांक तथा निर्देशांक की स्थिति पर ही सारे कोऑर्डिनेट जो है, कोऑर्डिनेट का बेस जो है या कोऑर्डिनेट का जो है मूल इकाई कह लीजिए, ये क्या है, यही हमारा बिंदु है और ये क्वाड्रेंट है, ठीक है। अब जो है इसको हम लोग, ये हमारा जो निर्देशांक है, हमारा जो निर्देशांक होता है, कोऑर्डिनेट जो होता है, यह दो प्रकार का होता है। दो सिस्टम से हम किसी बिंदु के निर्देशांक को दो पद्धति में व्यक्त करते हैं। किसी बिंदु के निर्देशांक को हम दो पद्धतियों में व्यक्त करते हैं, ठीक है। एक क्या है, <clears throat> तो एक हमारा जो होता है कार्तीय पद्धति, को कार्टेशियन जन सिस्टम कहते हैं, और इसको जो है ये ध्रुवीय पद्धति पद्धति में इसको हम लोग पोलर सिस्टम कहते हैं, पोलर सिस्टम, ठीक है। यानी कोई भी बिंदु जो है, कोई बिंदु जो है P है, कोई बिंदु P है तो इसके कार्टेशियन जो है, कार्टेशियन जो है सिस्टम में इसको हम कैसे निर्देशित करेंगे, ठीक है, इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, निर्देशित कैसे करेंगे, तो इसको x कॉमा y के साथ, यानी जो है वो ऐसे समझिएगा कि <clears throat> कोई बिंदु यहां पर P है तो यहां से जो है x एक्सिस ये y एक्सिस हमारा है, तो x एक्सिस के डायरेक्शन में, x एक्सिस के डायरेक्शन में y एक्सिस के लंबवत इसकी दूरी क्या है, यानी x एक्सिस के पैरेलल y एक्सिस की के लंबवत इसकी दूरी क्या है। तो अगर यहाँ पर हम P को x करते हैं, इसको y कहते हैं, इसका मतलब क्या होता है कि यानी जो है ये बिंदु P जो है x एक्सिस के पैरेलल समानांतर और y एक्सिस से ठीक लंबवत x दूरी पर है। कितने दूरी पर है? तो x दूरी पर, यानी डिस्टेंस को बताता है। ये हमारा जो है डिस्टेंस को बताता है। ये जो है बिंदु जो है यह y एक्सिस के लंबवत कितनी दूरी पर है या x एक्सिस के अनुदिश समानांतर कितनी दूरी पर है, ठीक है। तो यह जो है उसके बाद ये बिंदु जो है ये हमारा जो कोटि है ये बताता है कि ये जो है x एक्सिस के परपेंडिकुलर और y एक्सिस के पैरेलल कितनी दूरी पर है, तो y दूरी पर है। यानी जो है x और y निर्देशांक जो है हमारे ये <clears throat> y एक्सिस से दूरी बताते हैं। Y एक्सिस से जो दूरी होता है वह x निर्देशांक होता है और x एक्सिस से जो दूरी होता है वह हमारा y निर्देशांक होता है, ठीक है। ये हमारा क्या है, तो y निर्देशांक होता है, ठीक है। इसको जो है ये हमारा क्या है, तो ओरिजिन यानी मूल बिंदु से एक्स एक्सिस के अनुदिश कितनी दूरी पर है और मूल बिंदु से वाई एक्सिस के अनुदिश कितनी दूरी पर है, यही हमको यह बताता है। यानी जो है ये एक्स दूरी पर है, यानी ये कहता है कि यह बिंदु जो है वाई एक्सिस से एक्स दूरी पर है और उसके बाद Y x x Y axis से एक्स दूरी पर है और एक्स एक्सिस से वाई दूरी पर है, ठीक है कि नहीं। ये बताता है हमको यह कितनी दूरी पर है, ठीक है। के बाद जो है ये हमारा क्या है तो कार्टेशियन प्रोडक्ट। पोलर सिस्टम में क्या होता है, उसके साथ साथ जो है ये एंगल भी बताया जाता है, यह कितनी दूरी <coughs> कितने के एंगल पर है। मान लीजिए कोई बिंदु है यहाँ पर, यह इससे आर डिस्टेंस पर है, ठीक है, आर डिस्टेंस पर है और थीटा डिग्री का कोण भी बनाता है, ठीक है। और कोई बिंदु यहाँ पर है तो इसको जो है हम लोग ऐसे एक राइट एंगल के सहारे इसको डिनोट करते हैं और इसको जो है आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा, यानी इसमें जो है डिस्टेंस के साथ साथ एंगल का भी उपयोग किया जाता है। जया और कोज्या यानी साइन और कॉस का भी इसको निर्देशित करने के लिए पोलर सिस्टम को, ध्रुवीय सिस्टम को में निर्देशित करने के लिए किसी बिंदु P को हम लोग जो है क्या करते हैं, तो डिस्टेंस भी होता है जो मूल बिंदु से कितने के डिस्टेंस पर है, साथ ही वह कितने का एंगल बनाता है और उसका कॉस थीटा। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा भुज हो गया। इसमें ये क्या हो गया, ये हमारा पोलर सिस्टम में ये हमारा भुज हो गया, ठीक है। किसी बिंदु का भुज पोलर सिस्टम में किसी बिंदु का भुज आर कॉस थीटा होता है। पोलर सिस्टम में किसी बिंदु का भुज जो है आर कॉस थीटा होता है और ये जो है कोटि हमारा आर साइन थीटा होता है, आर साइन थीटा होता है, ठीक है। ये क्या हो गया तो कोटि हो, यानी किसी भी बिंदु को, किसी प्लेन में स्थित किसी बिंदु को ज्योमेट्री में दो पद्धतियां हैं दर्शाने के लिए, दो पद्धतियां हैं। पहली पद्धति क्या है तो Cartesian system, Cartesian Cartesian system यानी कार्तीय पद्धति, इसको हम लोग कार्तीय निर्देशांक, इसको हम लोग कहते हैं कार्तीय, निर्देशांक, इसको कार्तीय निर्देशांक कहते हैं और इसको जो है हम लोग ध्रुवीय निर्देशांक को क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग ध्रुवीय निर्देशांक कहते हैं, ठीक है। अब रही बात कि हम लोग जो है ज्यादा से ज्यादा जो है कार्टेशियन निर्देशांक का उपयोग करते हैं, करते हैं। ज्योमेट्री में अधिक से अधिक जो है ये कार्टेशियन जो है पद्धति का, सिस्टम का उपयोग किया गया है, ठीक है। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट जो हमारा सिस्टम है इसी का ज़्यादा हम लोग उपयोग करते हैं। <clears throat> अब जो है इस वीडियो में आपको इतना ही कंटेंट मिलेगा। ये जो है बेसिक कंटेंट है, ठीक है। ये हमारा क्या है कि COORDINATE GEOMETRY को जानने के लिए, यानी COORDINATE GEOMETRY के जो कंसेप्ट है, ये संक्षिप्त परिचय है, उसको जानने के लिए ये जितने भी आपको अभी तक पढ़ाया गया है वह जो है <clears throat> एक उसके बेस, उसके पिलर को जो है इस पर हमारा ये मतलब ये कोऑर्डिनेट जो ज्योमेट्री है आधारित है वह टिकी है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग अच्छा से ध्यानपूर्वक दो बार तीन बार रिपीट कीजिए, पढ़िए। और जो भी बच्चे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे। अगला जो इसका वीडियो होगा, अगला जो वीडियो होगा वह जो है बहुत ही दमदार होगा। और ये खासकर इस तरह से रिपीट करके इसलिए बताया जाता है कि जो भी कमजोर विद्यार्थी होते हैं, जो भी कमजोर विद्यार्थी होते हैं वह जो है देखते ही क्या होता है, वह गणित को मतलब जो है इस तरह के टॉपिक को पार्टिकुलर जो गणित का भाग होता है खास विशेष जैसे ज्योमेट्री है तो इससे भागते हैं, ठीक है। तो जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी विद्यार्थी होते हैं, मेधावी छात्र होते हैं, वह तो स्वयं कर लेते हैं, लेकिन शिक्षक का काम क्या है, कमजोर से कमजोर विद्यार्थी को, मेरा कमजोर से कमजोर विद्यार्थी को जो है तो हम बता रहे हैं वह समझ में आ जाए, तो वही शिक्षक है। यानी जो भी कंटेंट यहाँ पर व्हाइट बोर्ड पर आपको दिया जा रहा है, ये सारे के सारे कहीं ना कहीं आपको किताब में लिखी हुई है। लेकिन शिक्षक का कर्तव्य क्या होता है कि वह जो है सारे का सारांश करके, समराइज करके और विद्यार्थी को सरल से सरल भाषा में प्रस्तुत, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।